Hello everyone, my name is Naman Goyal and today we are going to learn chapter 8 of class 7 comparing quantities, right? देखो लास्ट लेक्चर में हमने क्या देखा था कि परसेंटेज क्या होता है, परसेंटेज को कैसे अपन डेसिमल और फ्रैक्शन में कन्वर्ट करते हैं और कैसे अपन फ्रैक्शंस और डेसिमल्स को परसेंटेज में कन्वर्ट करते हैं, राइट। आज अपन बेसिकली पढ़ने वाले हैं what is the use of percentage, ठीक है। <clears throat> अब देखो Use of Percentage का मतलब क्या है। जैसे मान लो मैंने आपको एक काम दिया है ना, आप दो लोग हो, मैंने आपको एक काम दिया है ना, उसको मैंने बोला कि इस काम का 25% ए करेगा और 75% बी करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे को पता होना चाहिए कि अगर मैंने आपसे 25% बोला है करने के लिए तो उस 25% का मीनिंग क्या है, कि 25% से मैं क्या कहना चाहता हूँ। तो बेसिकली ये यूज़ है कि मैंने आपको बोला कि 25% आप करो, 75% आप करो, ठीक है। अब Interpreting Percentage में क्या आएगा कि हम कैसे इंटरप्रेट कर सकते हैं कि जैसे मैंने आपको बोला कि 25% ऑफ रुपीज 200, मैंने आपको क्या बोला कि 200 का 25% बताओ क्या होगा। तो इसका मतलब क्या है, देखो इसका मतलब क्या है कि 25% ऑफ रुपीज 200 का मतलब क्या है कि 25% को हम कैसे लिखेंगे, कन्वर्ट करेंगे रेशियो में, 25/100 इंटू ऑफ का मतलब क्या होता है, इंटू 200, सही बात, 202 के आंसर रुपीज 250 रुपीज। तो अगर मैं आपको बोलता हूँ कि मेरे पास 200 रुपीज है, मैं आपको उसमें से 25% दे सकता हूँ, ठीक है। तो कितने रुपए मैं आपको दूंगा, 50 रुपीज मैं आपको दूंगा, ठीक है। तो 25% of anything is what is written like this, okay, ठीक है। तो ये बेसिकली इंटरप्रिटेशन था। अब आगे बढ़ते हैं ना, आगे बढ़ते हैं। अब देखो नेक्स्ट है, next is what, convert percentage to how many, convert percent to how many. इसका मतलब क्या है, जैसे मैंने अभी आपको बोला कि कितना है, how many है, how many, तो अपन क्वेश्चंस करेंगे और क्वेश्चन से हमें और क्लियरेंस मिलेगा, ठीक है। तो write down the question, a survey of 40 children showed that 25% like playing football, 25% like playing football, then how many children liked playing football, then how many children like to play football। ठीक है, ये क्वेश्चन है। कहने का मतलब क्या है इसमें कि भाई हमारी क्लास में एक सर्वे किया हमने, उसमें 40 चिल्ड्रन का सर्वे था, उसमें से क्या पता लगा कि 25% play football, like to play football। ठीक है, तो कितने children, how many children are playing football, ठीक है, like to playing football. Okay, so 25% of 40 children, यही है क्या, 25% of 40 children like playing football। ठीक है, सही है। अब इसको अपन कैसे करेंगे, इसको अपन लिख सकते हैं कि 25/100 इंटू 40। ठीक बात, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था कि 25% को आपने फ्रैक्शन में चेंज किया तो 100 से डिवाइड किया, तो ये क्या आ गया 25/100 आ गया, राइट। अब ऑफ का मतलब क्या होता है, मल्टीप्लाई, और इनटू में 40, तो ये क्या आ गया 25/100 इंटू 40, तो ये कट जाएगा 4 टाइम्स, तो हमारे पास कितना बच जाएगा 40/4। Answer is what, 10। So how many children like to play football is 10 childrens. Clear है? ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन करते हैं। Write down the next one. Rahul bought, question is Rahul bought a sweater and saved rupees 200 when a discount of 25% was given. Okay, when a discount of 25% was given, what was the price of the sweater before the discount? What was the price of the sweater before the discount?
ठीक है। अब देखो आपको क्वेश्चन में क्या बोला है कि भाई 25% ऑफ मिलने के बाद उसने कितने रुपए सेव करे, 200 रुपीज करे। तो कितने पे वो 25% ऑफ हुआ, मतलब जो बिफोर डिस्काउंट प्राइस था वो कितना था। तो हमने मान लिया कि let price of sweater is rupees x, कितना मान लिया हमने, x मान लिया, ठीक है। अब 25% ऑफ x is 200, अरे यही तो है कि 25% ऑफ प्राइस, कितना डिस्काउंट है, 25% ऑन the price है, तो 25% of price is 200, isn't it, ठीक है। तो यहाँ पे अपन क्या लिख सकते हैं कि 25% of x is equal to 200। अब इस चीज को मैं कैसे लिख सकता हूं, 25/100 into x is equal to 200। मेरे को वैल्यू किसका निकालना है, x का वैल्यू निकालना है। तो ये कैंसिल आउट हो गया 4 टाइम्स, तो यहाँ से मेरे पास क्या आ गया, x by 4 is equal to 200, therefore x is what, rupees 800। तो कितने रुपए का प्राइस था उसका, 800 रुपीज़ का उसका प्राइस था। क्लियर है? तो कर लेंगे, सिंपल सिंपल से क्वेश्चन है। अब जैसे मान लो एक <clears throat> और मैं आपको थोड़ा एक सिंपल सा क्वेश्चन दे देता हूँ। अब जैसे मान लो हमें निकालना है 50% ऑफ 164, तो इसको अपन कैसे लिखेंगे, 50% ऑफ 164 को अपन कैसे लिखेंगे, 50/100 इंटू 164, 2 टाइम्स, और ये गया 82 टाइम्स, तो कितना आ गया, 82 आ गया। क्लियर है? ठीक है। Next is what, 9 is 25% of what number. हमें ये बताना है कि 9 जो है वो किस नंबर का 25% है, तो नंबर x मान लिया। तो इसी चीज को मैं ऐसे लिख सकता हूँ कि 25% of x is equal to 9, ठीक है। तो ये कैसे लिखेंगे, 25/100 into x is equal to 9, ये कैंसिल आउट होगा 4 टाइम्स, तो यहाँ से क्या आएगा x by 4 is equal to 9, तो x is what, 36, तो वो नंबर कितना आ गया, 36 आ गया। कर लेंगे, कर लेंगे, ठीक है। तो इसी के साथ आज के लेक्चर में इतना ही काफ़ी है, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में अपन क्या करेंगे, अपन सीखेंगे रेशियो टू परसेंट और इंक्रीज और डिक्रीज एज अ परसेंट, कि किसी चीज़ में कितना परसेंट इंक्रीज हुआ है और कितना परसेंट डिक्रीज हुआ है, वो हम निकालना सीखेंगे, ठीक है। तो जब तक के लिए पढ़ते रहे, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much.